Hello friends, welcome to my channel journey of life with me. और कैसे हैं आप सब? तो आज मैं फिर आ चुकी हूँ एक नए ब्लॉग के साथ और इस ब्लॉग में मैं आपको सिखाने वाली हूँ कुछ न्यू और इंटरेस्टिंग रेसिपी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा पसंद आती और झटपट बन जाती। जब भी आपका मन करे कुछ चटपटा खाने का तो आप इसे बना सकते हैं। तो वो रेसिपी क्या है? तो वो रेसिपी है banana Chips. बनाना हम सबको बहुत ज़्यादा ही पसंद होता है और banana Chips तो उससे भी ज़्यादा पसंद होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही सिंपल वे में और बहुत ही झटपट बन जाने वाली banana Chips. वैसे banana Chips तो बहुत अलग अलग तरीके से बनता है, बट मैं आपको बहुत ही सिंपल वे बताने वाली हूँ। तो अब मैं चलती हूँ किचन में जाके मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से banana Chips बनेगा और हमें banana Chips बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। तो चलिए चलते हैं अब हम किचन में।
banana Chips बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए बनाना। तो यहाँ पे मैंने सिक्स पीसेस बनाना ले लिए हैं। तो अब मैं इसे कट कर लेती हूँ।
जब भी हम बनाना को कट करते तो हमारे हाथ में एक दाग रह जाते या लसलसपन रहता है। तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ, इसके लिए आप क्या करिए कि आप अपने हाथ पे तेल लगा लीजिए। तो आप चाहे तो सरसों का तेल भी लगा सकते हैं या रिफाइंड का तेल भी लगा सकते हैं। तो मैं अपने हाथ में रिफाइन ऑयल लगा लेती हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे मैंने अपने हाथ में रिफाइन ऑयल लगा लिया है। तो चलिए अब हम बनाने को काट लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बीच से बनाने को आधा कर लेती हूँ और फिर इसे इस तरह से छील लेती हूँ। इसका जो ये ग्रीन पार्ट है इसको आपको निकाल देना है। तो जो चिप्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है देखने में और टेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा, इसलिए इस पार्ट को आप अच्छी तरह से निकाल दें। तो कुछ इस तरह से आपको इसे काट लेना है। और फिर यहाँ पे मैंने एक बाउल में पानी रखा है, तो इस पानी में इसे डाल देना है क्योंकि बनाना बहुत जल्दी ही ब्लैक होने लगता है। इसी तरह से मैं बाकी के सारे बनाने को भी छील लेती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे बनाने को अच्छी तरह से छील लिया है। तो अब मैं इसे अच्छी तरह से धो लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने बनाने को अच्छी तरह से धो लिया है और अब ये ड्राई हो चुका है थोड़ा। तो अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ग्रेटर ले लिया है और ग्रेटर का जो ये वाला पार्ट होता है इससे हमें बनाने को ग्रेट करना है banana Chips के लिए। तो फिर अब हम इसे ग्रेट कर लेते हैं। जब आप बनाने को ग्रेट करें तो आप ध्यान से इसे करें, ज़्यादा जल्दबाजी ना करें, नहीं तो फिर आपकी उंगली भी कट सकती है। तो इस बात का ध्यान दें, धीरे धीरे आप इसे ग्रेट करें।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको सारे बनाने को ग्रेट कर लेना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, सारे बनाने अच्छी तरह से ग्रेड हो चुके हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड कर रही हूँ, जिसे हमें ड्राई ही इसमें पूरा मिक्स कर देना है। इससे क्या होगा कि जो banana Chips होगा उसके कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा, येलो येलो एकदम मार्केट में जैसा banana Chips मिलता है सेम वैसे ही इसका भी कलर आएगा। तो इस तरह से इसे हल्दी डाल के इसे इस तरह से आपको मिक्स कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने हल्दी को अच्छी तरह से पूरे बनाने में मिक्स कर दिया है। तो अब ये अच्छी तरह से सारा बनाना येलो हो चुका है। अब हम इसे फिफ्टीन मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे कि अच्छी तरह से ड्राई हो जाए, इसके अंदर थोड़ा सा भी पानी ना रहे। तब हम इसे इसी तरह से ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फिफ्टीन मिनट्स हो चुका है और ये जो banana Chips है ये पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। तो अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। banana Chips फ्राई करने के लिए हमें चाहिए कढ़ाई। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है और अब मैं गैस को ऑन कर लूँगी। कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें तेल डाल देंगे। हमें तेल थोड़ा ज़्यादा डालना है। तेल को हमें अच्छी तरह से गर्म कर लेना है और थोड़ा हाई फ्लेम पे ही हमें इसमें ये बनाने को डाल देना है और फिर इसे धीरे धीरे फ्राई करना है। गैस को आप हाई फ्लेम पे ही रखिएगा और तेल एकदम गर्म होना चाहिए, तभी आपका जो बनाना है वो एकदम अच्छी तरह से फ्राई होगा और वो क्रंची हो पाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, बनाना कितनी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे।
इसी तरह से हम बाकी बचे हुए बनाना को भी फ्राई करके निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारा बनाने को अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। अब मैं इसे आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, banana Chips बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसमें नमक मिला देंगे स्वाद के अनुसार और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए banana Chips कितना ज़्यादा अच्छा बना है, इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आया है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी एंड क्रंची हुआ है। जैसा आपको banana Chips मार्केट में मिलता है सेम वैसा ही आप अपने घर पे भी बना सकते हैं। तो इसे ज़रूर आप ट्राई करें, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। आप इसकी आवाज़ सुन के ही समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बना है।
देखिए फ्रेंड्स, तो banana Chips बनके तैयार हो चुका है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। तो आप लोग भी इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट का वेट रहेगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।